इलेक्ट्रॉनिक्स वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं electronics Verma. तो दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो है वायरलेस ब्लूटूथ, क्योंकि बहुत भाई को दिक्कत होती है अपना कोई भी Home theater को बीटी में बनाने के लिए। तो देखिए, सबसे ही आसान तरीका है, ना आपको कोई वायरिंग करनी है, ना आप आपको आपको अपना Home theater या एम्पलीफायर को खोलना है, ना उसके अंदर कोई वायर लगानी है, कोई कुछ भी नहीं लगाना, सोल्डरिंग वोल्डरिंग कुछ नहीं करनी है। सिर्फ आपको अगर आपके Home theater के अंदर यूएसबी की सॉकेट है और वो उसके अंदर नॉर्मल आपका जो मॉड्यूल है वो लगा हुआ है, तो उसके अंदर आपको इस वाले वायरलेस वायरलेस ब्लूटूथ को यूज करना है। तो इसके अंदर देखिए, इसको आप सिर्फ अपने यूएसबी के अंदर कनेक्ट करेंगे, इसको आप अपने यूएसबी के अंदर कनेक्ट करेंगे और आपका जो है जो Home theater या कोई भी एम्पलीफायर है वो आपका ब्लूटूथ का बन जाएगा। ये देखिए, ये इस तरीके से आता है। और ये दोस्तों आपको मार्केट के अंदर सौ से डेढ़ सौ रुपये के अंदर मिल जाएगा। अगर आप मार्केट में लेने जाएंगे तो सौ और डेढ़ सौ के बीच में आपको ये मिल जाएगा। और ये इसके अंदर माइक है। तो दोस्तों ये तो हो गया हमारा वो वाला वायरलेस ब्लूटूथ जिसके अंदर हमारा यूएसबी का एक पोर्ट होता है, उसके अंदर अगर लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा उस लिए। अगर मानिए कि आपके Home theater के अंदर यूएसबी पोर्ट नहीं है तो आप कौन सा वायरलेस ब्लूटूथ लेंगे? तो अगर आपके Home theater या एम्पलीफायर में यूएसबी भी नहीं है लगाने के लिए तो आपको ये वाला ब्लूटूथ लेना है। और इस ब्लूटूथ को आप देखिए ये किस तरीके से आएगा। इसके अंदर आपको देखिए एक आपको ये 3.5 पॉइंट फाइव एम एम जैक की ये लीड मिलेगी, aux वाली लीड, और इसके अंदर ये यहाँ पर एक aux की सॉकेट मिलेगी लगाने के लिए, और एक इसके अंदर आपको इस तरीके से यूएसबी मिलेगा। तो आप देखिए आपके पास ये यूएसबी आपके जो एम्पलीफायर या Home theater में लगाने के लिए नहीं है, तो आप इसको कैसे यूज़ करेंगे? तो आपको क्या करना होगा दोस्तों, एक लेना होगा आपको मोबाइल चार्जर। मोबाइल चार्जर जब आप लेंगे तो इसको आपको लगाना, इसको आप लगाएंगे मोबाइल चार्जर में और इसको आप अपना एसी के अंदर प्लग कर देंगे। और फिर आप क्या करेंगे, एक लीड आपको यहाँ लगानी होगी इस वाले बीटी के अंदर, और ये लगने के बाद ये लग जाएगी आपके Home theater के अंदर। अगर आपके पास ये वाली पिन नहीं है तो आपको कुछ इस तरीके से लेनी होगी। ये मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैं इसको ज़रा ओपन कर लेता हूँ।
ये देखिए इस तरीके से लीड लेनी होगी, एक आपको इस तरीके से मिलती है, एक इस तरीके से। तो ये तो आपकी aux टू aux हो जाती है और ये हो जाती है aux टू आरसी। ये आरसी है, ये aux है। तो Home theater के अंदर एक, बहुत से Home theater के अंदर इस तरीके की लीड होती है और बहुत से के अंदर इस तरीके से। तो देखिए अगर आपके पास ये वाली लीड का Home theater है तो आप क्या करेंगे, एक प्लग इसको यहाँ करना है और एक आपका ये Home theater में चला जाएगा, ये आपका एसी के अंदर लग जाएगा, तो आपका जो है ब्लूटूथ वाला Home theater बन जाएगा। और अगर आपके पास आपके Home theater में कुछ इस तरीके से प्लग है तो ये आपका Home theater के अंदर आ जाएगा और ये वाली पिन आपकी यहाँ लग जाएगी। तो इस तरीके से आप दोस्तों बिना ही वायर के ही अपना जो Home theater या amplifier है वो आप अपना ब्लूटूथ का बना सकते हो। क्योंकि दोस्तों ये वीडियो मैं इसलिए लेकर आया हूँ क्योंकि बहुत से भाइयों को जो है कनेक्शन ही करने नहीं आते हैं कि किस तरीके से कौन से कनेक्शन होंगे। लेकिन अगर आप वायरलेस ब्लूटूथ को ये ले आएंगे तो आपको जो है बिल्कुल भी वायरिंग करने की ज़रूरत नहीं है और आपका जो सिस्टम है वो ब्लूटूथ वाला बन जाएगा। तो देखिए ये वाला जो ब्लूटूथ है वो आपको लेना है जिसके अंदर खाली aux होता है आपके किसी भी सिस्टम में, और ये वाला ब्लूटूथ आप, आपको उसके लिए लेना है जिसके अंदर आपकी यूएसबी ड्राइव आपको लगाने के लिए जगह दी गई है। और दोस्तों इसके अंदर एक जानकारी और दूं मैं आपको, अगर आपके सिस्टम में पहले से ही ब्लूटूथ है तो ये काम नहीं करेंगे दोनों में से कोई भी, अगर आपके सिस्टम में पहले से ही ब्लूटूथ होगा। तो दोस्तों मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी दोस्तों ऐसी ही वीडियो लाता रहूँगा।